सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में आज सैंतीस जिलों में वोट डाले जा रहे हैं। इस चरण में कुल सात हजार पांच सौ बयानवे पदों के लिए चुनावी रण के उतरे चवालीस हजार दो सौ छब्बीस उम्मीदवारों का भाग्य ई वी एम और मतपेटियों में बंद हो जाएगा। मतदान शुरू हो गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मतदान शुरू होते ही गोरखपुर में अपना वोट डाला। सी एम योगी ने सबसे पहले मतदान किया है। बता दें कि निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है और मतदान को देखते हुए प्रशासन ने पूरे तरीके से तैयारियां कर ली हैं। बता दें कि मतदान केंद्रों पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। बता दें प्रदेश में हो रहे नगरीय निकाय चुनाव के पहले चरण में राज्य के नौ मंडलों के सैंतीस जिलों में मतदान हो रहा है। दस नगर निगमों के दस महापौर व आठ सौ तीस पार्षदों के अलावा एक सौ चार नगर पालिका परिषद अध्यक्षों और दो हजार सात सौ छिहत्तर सदस्य और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायत अध्यक्षों और तीन हजार छह सौ बयासी सदस्यों के लिए सुबह से ही मतदान शुरू हो गया है, जो छह बजे तक चलेगा।
पंचायतों में, नगर पालिकाओं में और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में कुल सात हजार दो सौ अट्ठासी वार्ड में ये चुनाव संपन्न होंगे, जिसमें मतदान केंद्र सात हजार तीन सौ बासठ हैं और कुल जो बूथ हैं वो तेईस हजार छह सौ सत्रह बूथों पर ये चुनाव अभी सात बजे से प्रारंभ हो गया है, जिसमें दो करोड़ चालीस लाख से अधिक मतदाता आज अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। सैंतीस जनपदों में चुनाव आज प्रारंभ हो रहा है और ईश्वर की कृपा देखें कि कितना सुहावना मौसम है। जून महीने में चार मई में, आज चार मई को चार मई को इतना सुहावना मौसम, ये वास्तव में नगरीय सरकार भी अच्छी चुने, मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सके, इसके लिए इसे मैं ईश्वर की विशेष कृपा मानता हूं। प्रदेश में राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव को सकुशल संपन्न कराने के लिए सभी प्रकार की व्यवस्थाएं की हैं।
निकाय के चुनाव हो रहे हैं और आज पहले चरण के तहत तो यूपी में चुनाव हो रहा है। हमारी पार्टी ये चुनाव अकेले अपने बलबूते पर पूरी तैयारी और दमदारी के साथ लड़ रही है। हमें पूरा भरोसा है कि हमारी पार्टी को अच्छा रिस्पांस मिलेगा, अच्छा रिजल्ट आएगा हमारी पार्टी का। और इसके साथ ही आज क्योंकि पहले चरण का चुनाव हो रहा है निकाय का, मैं पूरे यूपी।
ई वी एम में गड़बड़ी बताई जा रही थी।
जी, ई वी एम बीस मिनट तक ख़राब थी, फिर अब सही हो गई है, तो बहुत अच्छी बात है।
आज की सुबह कितनी अलग है आपके लिए रोज की सुबह से?
भाई आज तो लखनऊ के लिए भी अलग है, मेरे लिए भी अलग है कि लखनऊ के तकदीर का फैसला होने वाला है। लखनऊ फिर से अपनी पुरानी गरिमा आज के वोटों से वापस पाएगा। लखनऊ फिर से एक सुंदर स्वच्छ सांस्कृतिक शहर के रूप में फिर से उभरेगा। लखनऊ फिर से दुनिया के नक्शे में अपनी दमकती चमकती जगह वापस पाएगा। तो ये आज तो मैं सबसे अपील करती हूँ कि सब लोग घर से बाहर निकलें, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट डालें, क्योंकि उनका वोट चीज़ें बदल देगा। उनका वोट लखनऊ की बदरंग तस्वीर को खुश रंग तस्वीर में बदलेगा। तो मेरी अपील है, vote for change, vote for Lucknow.
आपने भी वोट डाल दिया, जरा इंक दिख जी देखिए देखिए अवधेश वंदना।
देखा जाए तो आपके कैंपेनिंग में अखिलेश यादव भी खुद जमीन पर उतरे थे, कितना आपको जो है वो बेनिफिट मिलने वाला है इसको लेकर?
जी, हमको हर बात का बेनिफिट मिलने वाला है।
जी।
माननीय अखिलेश यादव जी के समर्थन का, समाजवादी पार्टी ने जितना काम कर रखा है लखनऊ के लिए उसका, हमारे साथ जो हमारे कार्यकर्ता थे उनका, और सबसे बड़ी बात है जनता का, लखनऊ की जनता का मुझे बहुत ज़बरदस्त समर्थन मिला है।
मैंने अपना मतदान का प्रयोग किया है। पहले मतदान फिर जलपान, और मैं पहले मतदान फिर जलपान। और मैं लखनऊ की सम्मानित जनता से आग्रह करना चाहती हूँ कि आप जाइए, अपने मतदान का प्रयोग करिए, क्योंकि बूथों में बूथ खाली पड़े हैं और बहुत कम संख्या में मतदान करने जनता जाए।
शाम को छह बजे तक लखनऊ नगर निगम के मेयर और पार्षद पदों के लिए और नगर पंचायतों के अध्यक्ष और वार्ड मेंबर्स पदों के लिए वोटिंग जारी है। सुबह सात बजे से मतदान शुरू हुआ है और लगभग सब जगह पर ईवीएम्स जहां शिकायत आ रही थी वहां ठीक कर दी गई हैं, वहां जहां रिप्लेस होना था रिप्लेस कर दी गई हैं और अब मतदान सुचारू चल रहा है। यहाँ कंट्रोल रूम से शुरुआती दौर में सभी जगह नजर बनाई गई थी कि सारे सेक्टर मजिस्ट्रेट्स और पीठासीन अधिकारियों का समन्वय रहे, कहीं कोई अगर दिक्कत आती है शुरुआती दौर में तो तत्काल उसे अटेंड किया जाए। और इसके बाद अब सभी अधिकारी फील्ड में हैं और हम लोग भी अभी फील्ड में हैं।
आ, सर नौ बजे तक कितना परसेंटेज हुआ है?
अभी तक जो नौ बजे तक के फिगर्स कलेक्ट हुए हैं उसमें अनुमान ये है कि आठ परसेंट से अधिक वोटिंग हो चुकी है, लेकिन एग्जैक्ट फिगर अभी हम थोड़ी देर में रिलीज करेंगे।
आ, सर जो ई वी एम खराब हो रही हैं उनके लिए किस तरह आप निर्देश दे रहे हैं?
शुरुआती दौर में कहीं कहीं ई वी एम की शिकायत रिपोर्ट की गई थी तो उसको सबको ठीक कर दिया गया है सेक्टर मजिस्ट्रेट्स के द्वारा। जहां तकनीकी खराबी थी वहां पर रिप्लेसमेंट किया गया है और जहां प्रक्रियात्मक लोगों के समझ में नहीं आ रहा था तो वहां पर हमारे मास्टर ट्रेनर्स ने पहुंच के उनको ठीक कर दिया।
बहुत ई वी एम।
निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त ने बताया है कि स्वतंत्र और पारदर्शी चुनाव करवाने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। बता दें, यूपी नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में नौ मंडलों के सैंतीस जिलों में आज मतदान हो रहा है। सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया है, जो शाम छह बजे तक चलेगा। पूर्वांचल के कुछ जिलों में बारिश के कारण मतदान केंद्रों पर वोटिंग की रफ्तार धीमी हुई है। वहीं वाराणसी, गाजीपुर, देवरिया, गोरखपुर इत्यादि जिलों में मौसम खराब है। जहां बारिश नहीं हो रही है, उन जिलों में मतदान केंद्रों पर वोट डालने के लिए लंबी लाइनें भी लगी हुई हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सुबह सुबह गोरखपुर के एक बूथ पर पहुंचकर अपने मताधिकार का उपयोग किया है। उन्होंने ट्वीट के जरिए लोगों से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने की अपील की है। कुछ बूथों पर ई वी एम मशीनों में दिक्कत आई है, जिसे तत्काल ठीक किया गया है। वहीं यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त मनोज कुमार ने बताया कि स्वतंत्र और पारदर्शी चुनाव कराने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि तय दिशा निर्देशों के अनुपालन में किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण में सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा, झांसी, प्रयागराज, लखनऊ, देवीपाटन, गोरखपुर और वाराणसी मंडल के सैंतीस जिलों के दो करोड़ चालीस लाख से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। और लखनऊ से हमारे संवाददाता विवांशु हमसे जुड़ चुके हैं। विवांशु, नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान आज हो रहा है। अभी तक लखनऊ में कितने प्रतिशत मतदान हो चुका है और वोटरों में कैसा उत्साह देखने को मिल रहा है?
जी मयूरी, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में हो रहे निकाय चुनाव का फर्स्ट फेज का आज मतदान है, जिसमें नौ मंडलों की सैंतीस जिले सम्मिलित हैं।
जी
राजधानी लखनऊ के एक बूथ पे मैं मौजूद हूं। आपको बता दूं कि ये अवध एजुकेशन एकेडमी का बूथ है, जहां आप देख सकती हैं तस्वीरों में कि जो मतदाता हैं वो काफ़ी उत्साहित नजर आ रहे हैं और काफ़ी उत्साह के साथ वो अपने मताधिकार का प्रयोग करने यहाँ पहुंचे हैं। अगर आए आपके सवाल पर तो दस बजे लखनऊ के डी एम, जो कि मुख्य लखनऊ के जिला निर्वाचन अधिकारी के तौर पर काम कर रहे हैं, उनकी तरफ से दस बजे जारी किया जाएगा कि कितने प्रतिशत मतदान हुए।
जी
आपको बता दें कि लखनऊ नगर निगम के अंदर में अगर बात की जाए तो दो हज़ार पाँच सौ दस मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जहां सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं।
जी
मैं एक बार तस्वीरों में दिखाना चाहूंगा कि यहां पर अगर बात करें तो सुरक्षा की दृष्टि से हर एक चीजों पर निगरानी रखी जा रही है। यहां प्रशासन के जो लोग हैं वो पूरी मुस्तैदी के साथ हर एक वोटर्स पर नजर बनाए हुए हैं। साथ ही साथ इनकी तरफ से जो भी मतदाता आ रहा है उनके बेसिक दस्तावेजों को चेक किया जा रहा है। साथ ही साथ महिला पुलिस को भी लगाया गया है कि यहाँ पर जो भी महिलाएं आए उनको मतदान स्थल तक उनके कागजात को देखकर अंदर जाने की अनुमति दे सके। आपको बता दें कि लखनऊ नगर निगम के मेयर पद पर तेरह उम्मीदवार अपने किस्मत को आजमा रहे हैं।
जी
साथ ही अगर बात की जाए मयूरी, तो लखनऊ नगर निगम में एक सौ दस वार्ड है और एक सौ दस वार्डों में नौ सौ ग्यारह उम्मीदवार की मैदान उम्मीदवारों की साख दाव पे है।
जी
अगर बात की जाए तो आप यहाँ तस्वीरों में देख सकती हैं कि कहीं ना कहीं इस बूथ पर व्हील चेयर की व्यवस्था दुरुस्त नजर नहीं आती है, क्योंकि शासन की तरफ से निर्देश है कि मतदान स्थलों पर पूरी तरह से व्यवस्था की जाएगी।
जी
जो फिजिकल डिसेबिलिटी वाले यानी कि विकलांग या चलने में असमर्थ लोग हैं उनके लिए यहाँ पे व्हील चेयर लगाया जाएगा। आप तस्वीरों में ठीक सामने देख रही हैं कि ये अवध एजुकेशन स्कूल है जहाँ पर मतदान केंद्र बनाया गया है।
जी
यहाँ एक बुजुर्ग अपने मत, मतदान का मतदान करने आए हैं, अपने मताधिकार का प्रयोग करने आए हैं, मगर यहाँ पर व्हील चेयर की व्यवस्था बिल्कुल नजर नहीं आ रही है, जो कि कहीं ना कहीं एक बड़ी लापरवाही है। वहीं अगर बात की जाए तो लखनऊ के डी एम और जिला निर्वाचन अधिकारी की तरफ से कल एक आदेश जारी करते हुए कहा गया था कि लखनऊ के जो भी मतदान स्थल रहेंगे वहां पर व्हील चेयर की व्यवस्थाएं भी की जाएंगी।
जी
साथ ही साथ कोविड प्रोटोकॉल को बिल्कुल ध्यान में रखा जाएगा।
जी
आपको बताएं कि एक बार मैं अपने सहयोगी से कहूंगा कि दिखाएं कि यहाँ भारी संख्या में लोग मतदान करने आ रहे हैं। आप एक बार और मैं कह दिखाना चाहूंगा कि यहाँ आप देख सकती हैं ठीक सामने बुजुर्ग हैं जो कि व्हील चेयर ना होने की वजह से उनके साथी और उनके परिवारजन के लोग उन्हें सहारा देते हुए नजर आ रहे हैं। महिलाओं भी यहाँ अच्छी तादाद में वोट देने आ रही हैं और इनका साफ तौर से देखा जाए तो एक बार आप देख सकती हैं कि सेक्टर मजिस्ट्रेट के हाथों में जो उड़ाका दल है उसके जिम्मा दिया गया है।
जी
समय समय पर यहाँ पर पुलिस के उच्च अधिकारी भी आकर और बूथ स्थल का जायजा लेते हुए नजर आ रहे हैं। आपको ठीक सामने दिख रहे होंगे कि लखनऊ की महानगर की ए सी पी नेहा त्रिपाठी भी यहाँ पहुंची हुई हैं। अगर बात की जाए तो चुनाव को फ्री एंड फेयर और साथ ही साथ अगर बात करें तो पारदर्शिता के साथ कराने के लिए प्रशासन पूरी मुस्तैदी के साथ तैनात है। मयूरी
जी विवांशु, जो लखनऊ की जनता है वो क्या सोचकर वोट दे रही है? क्या वो पार्टी का नाम देख रही है, प्रत्याशी का नाम देख रही है, या कोई अहम मुद्दा है उसको लेकर वो वोट कर रही है?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि मतदाताओं का कहना है कि हम चेहरे पर ये चुनाव में, में भागीदारी अपना दे रहे हैं। उनका साफ तौर पे कहना है कि हम मतदा जो वो जो वोटर्स उनका साफ तौर पे कहना है कि जो भी कैंडिडेट्स है हम उनके उनके ऊपर वोट दे रहे हैं।
जी
और साथ ही साथ यहाँ पर अगर बात करें तो आपने सुबह देखा कि भारतीय जनता पार्टी की मेयर पद की प्रत्याशी सुषमा खड़कवाल और साथ ही साथ समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी मेयर प्रत्याशी वंदना मिश्रा जब वोट डालने नजर जाती हैं तो साफ तौर से कहीं ना कहीं वो लोगों से अपील करती हैं और बदलाव के संदेश के साथ समाजवादी पार्टी की वंदना मिश्रा एक संदेश जारी करती हैं।
जी
वहीं अगर बात की जाए तो सुषमा खरकवाल के पास उन्नीस सौ पंचानवे से लगातार भारतीय जनता पार्टी का जो एक अभेद किला है उसकी रक्षा की जिम्मेदारी है।
हम्म
यहाँ तस्वीरों में साफ देख रही होंगी कि यहाँ पर बुजुर्ग, साथ ही साथ महिलाएं, युवा, हर एक वर्ग के लोग वोट देने आ रहे हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि जो तमाम मतदाता हैं वो अपने गुप्त मतदान को अंदर बने कक्ष में कर रहे हैं और आने वाले तेरह तारीख को नतीजों के बाद साफ हो पाएगा कि आखिर जो भी यहाँ पे मतदान के लिए तमाम मतदाता आए हैं वो किन मुद्दों पर वोट दिए हैं, वो नतीजों के बाद साफ हो पाएगा। जी
विवांशु, अगर दो हज़ार सत्रह की बात करें तो मेयर सीट पर देखा जाए भारतीय जनता पार्टी का दबदबा रहा है और दलों के लिए कितनी बड़ी चुनौती है?
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए तो लखनऊ नगर निगम में उन्नीस सौ पंचानवे से भारतीय जनता पार्टी का एक अभेद किला स्थापित है और कहीं ना कहीं इस इस बार के चुनाव में सुषमा खरकवाल के पास उस अभेद किले को बचाने की जिम्मेवारी होगी।
हम्म
वहीं वंदना मिश्रा और साथ ही साथ बहुजन समाज पार्टी की प्रत्याशी साहिबा बानो, चाहे बात की जाए कांग्रेस की प्रत्याशी संगीता जायसवाल, इन तमाम जो प्रत्याशी हैं अलग अलग दलों के और निर्दल प्रत्याशी।
बता दें निकाय चुनाव के आज पहले चरण का मतदान हो रहा है। बड़ी संख्या में मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। सुबह से ही लाइनों में लगे हुए हैं। बता दें कि निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है और मतदान को देखते हुए सुरक्षा के भी व्यापक इंतजाम किए गए हैं। प्रशासन ने पहले से ही पूरी तैयारियां कर ली हैं। तो यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त ने बताया कि स्वतंत्र और पारदर्शी चुनाव कराने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि तय दिशा निर्देशों के अनुपालन में किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बता दें कि यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण में सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा, झांसी, प्रयागराज, लखनऊ, देवीपाटन, गोरखपुर और वाराणसी मंडल के सैंतीस जिलों में सैंतीस जिलों में मतदान जिलों में दो करोड़ चालीस लाख से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। बता दें, पहले चरण में दस नगर निगम में महापौर और आठ सौ बीस पार्षदों, एक सौ तीन नगर पालिका परिषद अध्यक्षों और दो हजार सात सौ चालीस नगर पालिका परिषद सभासदों और दो सौ तिरासी नगर पंचायत अध्यक्षों और तीन हजार छह सौ पैंतालीस नगर पंचायत सदस्यों समेत कुल सात हजार पाँच सौ तिरानवे पदों के लिए चवालीस हजार से अधिक उम्मीदवार अपना भाग्य आजमा रहे हैं। यूपी निकाय चुनाव के दूसरे चरण का मतदान ग्यारह मई को होगा और तेरह मई को मतगणना होगी। आपको बता दें कि नगरीय निकाय चुनाव में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज ने पूरी ताकत झोंक दी है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सपा, रालोद और भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद के साथ समन्वय चुनाव में लड़ रही है। यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयोग मनोज कुमार ने बताया कि स्वतंत्र और पारदर्शी चुनाव करवाने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। आपको बता दें, गोंडा जिले में सुबह नौ बजे तक बारह प्रतिशत मतदान हुआ है। वहीं वाराणसी में नौ बजे तक दो सौ पांच दशमलव पच्चीस प्रतिशत हुआ है मतदान। गंगापुर नगर पंचायत में तेरह दशमलव छह प्रतिशत हुआ है। आपको बता दें कि यूपी नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में नौ मंडलों में सैंतीस जिलों में आज मतदान हो रहा है। सुबह सात बजे मतदान शुरू हो गया है, जो शाम छह बजे तक जारी रहेगा। पूर्वांचल के कुछ जिलों में बारिश के कारण मतदान केंद्रों पर वोटिंग की रफ्तार धीमी है। वाराणसी, गाजीपुर, देवरिया, गोरखपुर इत्यादि जिलों में मौसम खराब है। जहां बारिश नहीं हो रही उन जिलों में मतदान केंद्रों पर वोट डालने के लिए लंबे लाइनें भी लगी हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सुबह सुबह गोरखपुर के एक बूथ पर पहुंचकर अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। बता दें, निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान आज हो रहा है। सुबह से ही छह बजे से वोटिंग शुरू हो गई है और मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। सुबह से ही लाइनों में लगे हुए हैं। वहीं सुरक्षा के भी व्यापक इंतजाम किए गए हैं, कड़े इंतजाम किए गए हैं। बता दें, नौ मंडल सैंतीस जिले में मतदान हो रहा है। निकाय के चुनाव को लेकर सुबह से ही वोटिंग हो रही है। बता दें कि सुबह सात बजे से वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जो शाम छह बजे तक चलेगी।
निकाय के का ये पहला रण है। बता दें कि सी एम योगी आदित्यनाथ ने सुबह ही अपने मताधिकार का प्रयोग कर लिया है। सुबह सात बजे से ही वोटिंग शुरू हो गई है, जो शाम छह बजे तक चलेगी। बता दें निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए हैं। सैंतीस जिले के दस नगर निगमों, एक सौ सात नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त मनोज कुमार ने बताया कि सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। बता दें निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है। वहीं वाराणसी में बता दें मतदान हो चुक हो रहा है और गोरखपुर में पांच दशमलव चार प्रतिशत अब तक मतदान हो चुका है। वहीं हरदोई में नौ प्रतिशत मतदान अब तक हो चुका है। बता दें कि सी एम योगी ने सुबह ही गोरखपुर में अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। बता दें नगर निगम में अब तक पांच दशमलव चार प्रतिशत मतदान हुआ है गोरखपुर में। वहीं उन्नाव में नौ दशमलव चालीस प्रतिशत मतदान हुआ है अभी तक। हरदोई में सुबह नौ बजे तक नौ फीसदी मतदान हुआ है। बता दें कि निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है। वहीं सुरक्षा के भी व्यापक इंतजाम किए हैं और हमारे साथ हमारे संवाददाता आगरा से जिशान हमसे जुड़ चुके हैं। ईशान, निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान शुरू हो चुका है, आप आगरा में मौजूद हैं, क्या कुछ सुरक्षा के इंतजाम देखने को मिल रहे हैं और वोटरों में कैसा उत्साह देखने को मिल रहा है?
देखिए, बिल्कुल मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव को लेकर तैयारियां पुलिस प्रशासन की अगर बात की जाए तो जमीन से लेकर आसमान तक सुरक्षा की गई है। आप साफ तौर से तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर बड़ी संख्या में पुलिस प्रशासन मौजूद है। हर एक बूथ पर जाकर निरीक्षण किया जा रहा है। यहाँ एडिशनल कमिश्नर केशव कुमार चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे बात कर लेते हैं और जानते हैं किस तरीके से सुरक्षा व्यवस्था पोलिंग बूथों पर आगरा पर रहेगी।
जी
आज नगर निकाय चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। अभी यहाँ पर दो सेंटरों का हम लोगों ने भ्रमण किया है। इसके पूर्व भी शहर के अन्य कई सेंटरों पर हम लोग गए हैं और सभी जगह शांतिपूर्वक मतदान की प्रक्रिया चल रही है। सुरक्षा व्यवस्था के पर्याप्त प्रबंध किए गए हैं जिससे कि निष्पक्षता से और शांति से चुनाव की प्रक्रिया को संपन्न कराया जा सके। पोलिंग सेंटर और बूथों के अंदर मानक के अनुसार फोर्स लगाया गया है। साथ ही पोलिंग सेंटर के बाहर भी कानून व्यवस्था को व्यवस्थित रखने के लिए पर्याप्त प्रबंध किए गए हैं, जिसमें कई मोबाइल पार्टियां, पी ए सी के पी ए सी बल, साथ ही आर ए एफ भी लगाया गया है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि कहीं कोई दिक्कत नहीं है और शांति से मतदान की प्रक्रिया चल रही है।
सर, सोशल मीडिया की अगर बात करें तो सोशल मीडिया पे किस तरीके से निगाह रखी जा रही है?
सोशल मीडिया की मॉनिटरिंग के लिए भी हमारी मीडिया सेल सक्रिय है और वहाँ पर लगातार चौबीस घंटे की ड्यूटी लगाई गई है और किसी प्रकार की जो है जो उस पर गतिविधियां हो रही है उसकी निगरानी की जा रही है।
ड्रोन कैमरे की अगर बात की जाए तो संवेदनशील इलाकों में क्या ड्रोन से भी निगरानी रखी?
बिल्कुल, जो अति संवेदनशील क्षेत्र है वहाँ पर ड्रोन से भी जो है वो निगरानी की जा रही है।
देखा आपने, ये हमारे साथ मौजूद थे एडिशनल कमिश्नर केशव चौधरी। इनका साफ तौर से कहना है कि जो संवेदनशील इलाके हैं उन पर ड्रोन से भी निगाह रखी जा रही है और खास तौर से सोशल मीडिया पे भी आगरा पुलिस की पैनी नजर है। आप साफ तौर से देख सकते हैं ये बड़ा पुलिस का काफिला है, हर एक बूथ का निरीक्षण कर रहा है। सुबह से ही अगर हम पुलिस कमिश्नर डॉक्टर प्रीतेंद्र सिंह की बात करें, आगरा डी एम नवनीत सिंह चहल की बात करें तो हर एक बूथ पर जाकर निरीक्षण कर रहा है। आप साफ तौर से देख सकते हैं ये बड़ी संख्या में गाड़ियों का काफिला है यहाँ पर पुलिस प्रशासन।
जी
हालांकि ये मंटोला क्षेत्र है, मुस्लिम बहुल्य क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर भी खास तौर से निगाह रखी जा रही है। आप साफ तौर से देख सकते हैं बड़ा काफिला है। जी
जी जिशान, जो आगरा की जनता है वो क्या देखते हुए वोट कर रही है? क्या वो पार्टी का नाम देख रही है, प्रत्याशी का नाम देख रही है, या नगर की समस्याओं को लेकर वो वोट कर रही है?
देखिए, बिल्कुल मैं आपको बता दूं, जो वोटर्स है वो वोटर्स का साफ तौर से कहना रहता है कि क्षेत्र में ये नगर निकाय का चुनाव है, क्षेत्र में अगर जो विकास कराता है उसी को वोट डालेंगे।
जी
हालांकि इसमें अगर पार्टी की बात करें, अगर महापौर प्रत्याशी की बात करें तो आगरा से महापौर प्रत्याशी बी जे पी से हेमलता दिवाकर हैं और अगर बसपा की बात करें हम तो बसपा से लता कुमारी लता वाल्मीकि हैं।
हम्म
तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि उन्नीस सौ नवासी से लेकर बी जे पी का कब्जा रहा है, लेकिन इस बार ऐसा लगता है कि बी एस पी बी जे पी को टक्कर दे सकती है, क्योंकि बी एस पी का जो वोटर है, जाटव समाज का वोट की अगर बात करें, मुस्लिम समाज की अगर बात करें और जो लता वाल्मीकि है उनका ही अगर आगरा में बात करें तो नब्बे हजार वोट वाल्मीकि समाज का भी है।
जी
जी
तो जिशान, क्या माना जाए, किसकी टक्कर देखने को मिल रही है और किसका पलड़ा भारी नजर आया है? जैसा भी आपने बताया कि बी जे पी और बसपा में लड़ाई देखने को मिल रही है।
देखिए, बिल्कुल मैं आपको बता दूं, भारतीय जनता पार्टी से जो महापौर की प्रत्याशी है हेमलता दिवाकर, वो अब वो पिछली बार आगरा से पूर्व विधायक भी रही हैं, क्योंकि उन्होंने ग्रामीण से चुनाव लड़ा था और वो विधायक बनी थी, लेकिन दो हज़ार बाईस में उनका टिकट कट गया था, लेकिन इस बार उनको महापौर का टिकट दिया गया था।
जी
और अगर हम बात करें लता वाल्मीकि, तो लता वाल्मीकि ने पहली बार चुनाव लड़ा है और जो वोटरों में उत्साह है कि मुस्लिम बहुल्य क्षेत्र हो, दलित समाज हो, तो काफी उत्साह देखा जा रहा है कि बी एस पी का पल्ला भारी रह सकता है। जी।
जी धन्यवाद जिशान हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए।
तो बता दें, यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। जगह जगह से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जगह जगह से हमारे संवाददाता आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं। बता दें कि सुबह से ही मतदान शुरू हो गया है निकाय चुनाव के पहले चरण के लिए, जो शाम छह बजे तक चलेगा। आपको बता दें, नौ मंडल के सैंतीस जिलों में मतदान हो रहा है। बता दें, सभी बूथों पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। वहीं आगरा में ग्यारह दशमलव पांच प्रतिशत अभी तक वोटिंग हो चुकी है। वहीं मुरादाबाद में बारह प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। मुरादाबाद में सुबह नौ बजे तक बारह प्रतिशत वोटिंग हुई है। वहीं गोंडा में बारह प्रतिशत अब तक वोटिंग हो चुकी है। बता दें, पहले चरण का आज मतदान हो रहा है। वहीं तेरह मई को नतीजे आएंगे। तो यूपी नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में नौ मंडलों के सैंतीस जिलों में आज मतदान हो रहा है। सुबह सात बजे मतदान शुरू हो गया है, जो शाम छह बजे तक जारी रहेगा। वहीं आपको बता दें कि पूर्वांचल के कुछ जिलों में बारिश के कारण मतदान केंद्रों पर वोटिंग की रफ्तार धीमी हुई है। वाराणसी, गाजीपुर, देवरिया, गोरखपुर इत्यादि जिलों में मौसम खराब है, जहां बारिश नहीं हो रही है। इन जिलों में मतदान केंद्रों पर वोट डालने की लंबी लाइनें लगी हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सुबह सुबह गोरखपुर के एक बूथ पर पहुंचकर अपने मताधिकार का प्रयोग किए हैं। उन्होंने ट्वीट के जरिए लोगों से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने की अपील की है। कुछ बूथों पर ई वी एम मशीनों में दिक्कत आई, जिसे तत्काल ठीक कराया गया है। वहीं निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। बसपा प्रमुख मायावती ने मतदान किया है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मॉल एवेन्यू पोलिंग बूथ संख्या बयालीस में वोट डाला है। हमारी पार्टी शानदार प्रदर्शन करेगी, मायावती ने कहा है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां मायावती ने अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए वोट डाला है। बसपा प्रमुख मायावती ने मतदान किया है। मॉल एवेन्यू पोलिंग बूथ संख्या चार सौ पच्चीस पर वोट डाला है मायावती ने। हमारी पार्टी शानदार प्रदर्शन करेगी, मायावती ने कहा है।
बसपा प्रमुख मायावती ने मतदान किया है। आपको बता दें कि बसपा प्रमुख मायावती ने अपना मताधिकार का प्रयोग करते हुए मतदान किया है। मॉल एवेन्यू पोलिंग बूथ संख्या चार सौ पच्चीस पर वोट डाला है। हमारी पार्टी शानदार प्रदर्शन करेगी, मायावती ने कहा है।
निकाय के चुनाव हो रहे हैं और आज पहले चरण के तहत तो यूपी में चुनाव हो रहा है। हमारी पार्टी ये चुनाव अकेले अपने बलबूते पर पूरी तैयारी और दमदारी के साथ लड़ रही है। हमें पूरा भरोसा है कि हमारी पार्टी को अच्छा रिस्पांस मिलेगा, अच्छा रिजल्ट आएगा हमारी पार्टी का। और इसके साथ ही आज क्योंकि पहले चरण का चुनाव हो रहा है निकाय का, मैं पूरे यूपी।
निकाय चुनाव के लिए मतदान शुरू है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, सुबह सात बजे से ही मतदान शुरू है। कंट्रोल रूम से मतदान स्थलों की निगरानी की जा रही है। आपको बता दें सुबह सात बजे से ही मतदान की प्रक्रिया शुरू है, जो शाम छह बजे तक चलेगी। कलेक्ट्रेट मुख्यालय पर कंट्रोल रूम बनाए गए हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी ने जानकारी ली है। सेक्टर जोनल मजिस्ट्रेट से जानकारी ली जा रही है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। निर्वाचन संबंधित शिकायत के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी है। तेरह प्रत्याशी है मेयर पद के उम्मीदवार। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, जहां सभी की किस्मत ई वी एम मशीनों में कैद हो रही है। एक सौ दस वार्डों में नौ सौ ग्यारह पार्षद पद प्रत्याशी हैं मैदान में। उनतीस लाख चौबीस हजार मतदाता मतदान करेंगे। राजधानी में बनाए गए हैं दो हजार पाँच सौ दस मतदान केंद्र। सपा मेयर प्रत्याशी वंदना मिश्रा ने मतदान किया है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, जहां सपा उम्मीदवार ने कहा कि ई वी एम की थोड़ी समस्या हुई, थोड़ी देर बाद समस्या का समाधान हुआ। सपा मेयर प्रत्याशी वंदना मिश्रा ने मतदान किया है। लखनऊ से ही आपको खबर बता रही हैं। बता दें निकाय चुनाव के पहले चरण का आज मतदान हो रहा है। सपा उम्मीदवार ने कहा कि ई वी एम की थोड़ी सी समस्या हुई।
कहा थोड़ी देर बाद समस्या का समाधान हुआ।
ई वी एम में गड़बड़ी बताई जा रही थी।
जी, ई वी एम बीस मिनट तक ख़राब थी, फिर अब सही हो गई है, तो बहुत अच्छी बात है।
आज की सुबह कितनी अलग है आपके लिए रोज की सुबह से?
भाई आज तो लखनऊ के लिए भी अलग है, मेरे लिए भी अलग है कि लखनऊ के तकदीर का फैसला होने वाला है। लखनऊ फिर से अपनी पुरानी गरिमा आज के वोटों से वापस पाएगा। लखनऊ फिर से एक सुंदर स्वच्छ सांस्कृतिक शहर के रूप में फिर से उभरेगा। लखनऊ फिर से दुनिया के नक्शे में अपनी दमकती चमकती जगह वापस पाएगा। तो ये आज तो मैं सबसे अपील करती हूँ कि सब लोग घर से बाहर निकलें, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट डालें, क्योंकि उनका वोट चीज़ें बदल देगा। उनका वोट लखनऊ की बदरंग तस्वीर को खुश रंग तस्वीर में बदलेगा। तो मेरी अपील है, vote for change, vote for Lucknow.
आपने भी वोट डाल दिया, जरा इंक दिख जी देखिए देखिए अवधेश वंदना।
देखा जाए तो आपके कैंपेनिंग में अखिलेश यादव भी खुद जमीन पर उतरे थे, कितना आपको जो है वो बेनिफिट मिलने वाला है इसको लेकर?
जी, हमको हर बात का बेनिफिट मिलने वाला है।
जी।
माननीय अखिलेश यादव जी के समर्थन का, समाजवादी पार्टी ने जितना काम कर रखा है लखनऊ के लिए उसका, हमारे साथ जो हमारे कार्यकर्ता थे उनका, और सबसे बड़ी बात है जनता का, लखनऊ की जनता का मुझे बहुत ज़बरदस्त समर्थन मिला है।
फातिमा अस्पताल का स्टाफ वोट करने पहुंचा। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। महानगर इंटर कॉलेज में मतदान करने स्टाफ पहुंचा। डॉक्टरों और नर्सों की टीम ने मतदान किया है। बता दें हर कोई अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए मतदान केंद्र पर पहुंचा हुआ है। वहीं फातिमा अस्पताल का स्टाफ वोट करने पहुंचा हुआ है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, ये लखनऊ की तस्वीर है जहां महानगर इंटर कॉलेज में मतदान करने स्टाफ पहुंचा हुआ है। डॉक्टरों और नर्सों की टीम ने मतदान किया है। निकाय चुनाव के लिए मतदान शुरू है। आपको लखनऊ से बता रहे हैं खबर। बता दें सुबह सात बजे से ही मतदान हो रहा है। बी जे पी प्रत्याशी सुषमा खरकवाल ने भी मतदान किया है। एमईटी स्कूल सेक्टर आठ वृंदावन में मतदान किया है सुषमा खरकवाल ने।
मैंने अपना मतदान का प्रयोग किया है। पहले मतदान फिर जलपान, और मैं पहले मतदान फिर जलपान और मैं लखनऊ की सम्मानित जनता से आग्रह करना चाहती हूँ कि आप जाइए, अपने मतदान का प्रयोग करिए, क्योंकि बूथों में बूथ खाली पड़े हैं और बहुत कम संख्या में मतदान करने जनता जा रही है।
बता दें कि निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है। निकाय चुनाव को लेकर जो इंतजार था वो खत्म हो गया है। बता दें इस चरण में कुल सात हजार पांच सौ बयानबे पदों के लिए चुनावी रण में उतरे चवालीस हजार दो सौ छब्बीस उम्मीदवारों का भाग आज ई वी एम में कैद हो जाएगा। बता दें ई वी एम और मत पेटिकाओं में बंद हो जाएगा। इसमें चुनाव होगा कि जनता किसको चुनती है। वहीं पर नगर निकाय चुनाव के पहले चरण मतदान के लिए जहां पोलिंग पार्टी अपने मतदान स्थलों पर पहुंच गई हैं और सभी पुलिस व प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां दुरुस्त नजर आ रही हैं। आपको बताते चलें कि पहले चरण के मतदान के लिए सभी तैयारियां पूरी की गई हैं पहले से ही। आपको बता दें चुनाव पर कड़ी नजर भी रखी जा रही है। सुरक्षा व्यवस्था पहले चरण के लिए दस नगर निगमों में महापौर पद के लिए एक सौ तेरह तथा आठ सौ बीस पार्षदों के लिए पांच हजार चार सौ बत्तीस प्रत्याशी उम्मीदवार मैदान में हैं। नगर निगम क्षेत्र में ई वी एम जबकि नगर पालिका और नगर पंचायत क्षेत्र में मतपेटिकाओं के जरिए वोट डाला जाएगा। कुल तीन सौ अट्ठासी निकाय में सात हजार पांच सौ बयानबे पदों के लिए मतदान हो रहा है। इस चरण में मतदाता अपने मत का प्रयोग कर सकेंगे। आपको बता दें कि महापौर में दस हैं, पार्षद एक सौ बीस, वहीं नगरपालिका अध्यक्ष में हर जगह पुलिस बल की तैनाती है। बता दें कि इस चरण में चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती नजर आ रही है। हर जगह सुरक्षा व्यवस्था के पूर्ण व्यवस्था की गई है। इसमें विशेष डी जी कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार के मुताबिक इस चरण में ढाई लाख से अधिक सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए हैं। पुलिस मुख्यालय पर मुख्यालय पर बनाया गया चुनाव प्रकोष्ठ एवं कंट्रोल रूम सभी जगह नजर रखी जा रही है। खासतौर पर सोशल मीडिया पर निगाह रखी जा रही है। शांति भंग की आशंका से पहले ही पांच लाख पचास हजार से अधिक लोगों पर कार्रवाई की जा चुकी है। आपको बता दें कि यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। बता दें कि स्वतंत्र और पारदर्शी चुनाव करवाने के लिए पूरे तरीके से तैयारियां भी की गई हैं। यूपी नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में नौ मंडलों के सैंतीस जिलों में आज मतदान हो रहा है। सुबह सात बजे से ही मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जो शाम छह बजे तक जारी रहेगा। पूर्वांचल के कुछ जिलों में बारिश के कारण मतदान केंद्रों पर वोटिंग की रफ्तार धीमी हुई है। वाराणसी, गाजीपुर, देवरिया, गोरखपुर इत्यादि जिलों में मौसम खराब है। जहां बारिश नहीं हो रही है उन जिलों में मतदान केंद्रों पर वोट डालने के लिए लंबी लाइनें लगी हुई हैं।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सुबह सुबह गोरखपुर के एक बूथ पर पहुंचकर अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। उन्होंने ट्वीट के जरिए लोगों से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने की अपील की है। कुछ बूथों पर ई वी एम मशीनों की दिक्कत आई, जिसे तत्काल ठीक किया गया है। आपको बता दें कि यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगमों, एक सौ तीन नगर पालिकाओं और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त मनोज कुमार ने बताया कि स्वतंत्र और पारदर्शी चुनाव करवाने के लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं। उन्होंने कहा कि तय दिशा निर्देशों के अनुसार किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण में सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा, झांसी, प्रयागराज, लखनऊ, देवीपाटन, गोरखपुर और वाराणसी मंडल के सैंतीस जिलों के दो करोड़ चालीस लाख से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। कुशीनगर से हमारे संवाददाता ज्ञानेश्वर हमसे जुड़ चुके हैं। ज्ञानेश्वर, निकाय चुनाव के पहले चरण की मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई है, अब मतदान केंद्र पे मौजूद है, क्या कुछ देखने को मिल रहा है?
यह कुशीनगर जनपद में मतदान की प्रक्रिया चालू हो चुकी है। सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक मतदान होगा। हम इस समय मौजूद हैं हाटा नगर पालिका के अहिरौली तुलादास में, जहां पर आप सीधे पीछे हमारे तस्वीरों में देख सकती हैं, यहां पर मतदाता कितने उत्सुक हैं, कितने जागरूक हैं अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए।
जी
सुबह से लाइन में खड़े हैं और अपना मताधिकार का प्रयोग करने के लिए अपनी पारी का इंतजार कर रहे हैं।
जी
अगर हम बात करें कुशीनगर जनपद की, तो यहाँ पे दस नगर पंचायत और तीन नगर पालिका के चुनाव यहाँ पे चुनाव कराया जा रहा है, जहां शांति प्रिय ढंग तरीके से चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। अगर हम बात करें प्रशासन की, तो प्रशासन की तरफ से पूरा पुख्ता इंतजाम किया जा चुका है और प्रशासन चप्पे चप्पे पर नजर रख रहा है।
जी
और इसी क्रम में जिलाधिकारी रमेश रंजन और पुलिस अधीक्षक धवल जायसवाल जी के द्वारा सभी बूथों बूथों का निरीक्षण किया जा रहा है तथा अपने मातहतों को सुरक्षा के कड़े इंतजाम के लिए दिशा निर्देश भी दिए जा रहे हैं। जी
ज्ञानेश्वर, जो कुशीनगर की जनता है वो क्या देखते हुए वोट कर रही है? क्या वो प्रत्याशी का नाम देख रही है, पार्टी का नाम देख रही है, या नगर की समस्याएं हैं, या कोई और मुद्दा है?
जी अगर हम बात करें जनता की वोटिंग की, तो जनता अपना विकास के मुद्दे पर यहाँ पर आ, वोट कर रही है। जी
ज्ञानेश्वर, आपके पीछे तमाम महिलाएं नजर आ रही हैं जो अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं, क्या उनसे बातचीत हो पाएगी? कोशिश करें।
जी, हम कोशिश कर रहे हैं उन लोगों तक पहुंचने के लिए, उन जो मतदाता हैं उन तक हम पहुंचने के लिए कोशिश कर रहे हैं। जी आगे हम जानते हैं उन मतदाता से कि क्या उनका कुछ विजन है, किस मुद्दे पर यहाँ से वो वोट करने वाले हैं। जी आइए सीधे हम चलते हैं उन मतदाताओं तक और जानते हैं उनका क्या कुछ विजन है और इस बार वो किस मुद्दे पर वोट करने वाले हैं। जी क्या नाम है आपका? आप यहाँ से वोट कर रही हैं, किस मुद्दे पर वोट कर रही हैं, क्या मुद्दा है आपका? विकास चाहती हैं। जी चलिए हम दूसरे पर्सन से भी जानते हैं। ये चाची लाइन में है, क्या क्या आप किस मुद्दे पर वोट करना चाहती हैं? चलिए ये बोल नहीं पा रही हैं, हम दूसरे पर्सन से भी जानने की कोशिश कर रहे हैं। क्या नाम है आप? यहाँ अपने मताधिकार का प्रयोग कर रही हैं, किस मुद्दे पर वोट कर रही हैं? विकास के मुद्दे पर वोट कर रही हैं। आपको कैसा लग रहा है यहाँ वोट देने? अच्छा लग रहा है। चलिए हम दूसरे लोगों से भी जानते हैं। क्या नाम आपका? आप यहाँ किस मुद्दे पे वोट कर रही हैं? विकास के लिए वोट कर रही हैं। चलिए जैसा कि आपने सुना कि जो मतदाता बंधु हैं, मतदाता बंधु का साफ तौर पे कहना है कि हम अपना जो मताधिकार का प्रयोग है हम विकास के मुद्दे पर वोट कर रहे हैं। जी
ज्ञानेश्वर, अगर मैं कुशीनगर की बात करूं तो वहां कैसी स्थिति बनी हुई है, किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है, कौन किसको टक्कर देता हुआ नजर आ रहा है?
अगर हम पलड़े की बात करें, कुशीनगर जनपद में जो तीन नगर पालिका हैं और दस नगर पंचायत क्षेत्र हैं, तो सबसे पहले अगर हम बात करें वो है पडरौना नगर पालिका की, जहां त्रिकोणीय लड़ाई नजर आ रही है।
जी
हाँ, बी जे पी और समाजवादी पार्टी बनाम बसपा सब में वो लड़ाई नजर आ रही है। अगर हम हाटा की बात करें तो भाजपा, सपा तथा और भी अन्य दल हैं जिसमें कड़ा मुकाबला होता हुआ नजर आ रहा है।
जी धन्यवाद ज्ञानेश्वर हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए।
बंद कर दो।
साथ ही यूपी नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में नौ मंडलों के सैंतीस जिलों में आज मतदान हो रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं, जगह जगह से हमारे संवाददाता आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं। वहीं मतदान केंद्रों पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। सुबह से ही मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए लाइनों में लगे हुए हैं। को बता दें, उत्तर प्रदेश में आज नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान शुरू है। सुबह सात बजे से ही शुरू है, जो शाम पांच बजे तक चलेगी।
और अमरोहा से हमारे संवाददाता विनीत अग्रवाल हमसे जुड़ चुके हैं। विनीत, नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान शुरू हो गया है, आप मतदान केंद्र पर मौजूद हैं, कैसा उत्साह वोटरों में देखने को मिल रहा है?
अमरोहा जनपद में मतदाताओं के अंदर है। नगर निकाय चुनाव में अमरोहा की अगर बात करूं तो अमरोहा का जो खाका है उसके मुताबिक यहाँ पर पांच नगर पालिका हैं, चार नगर पंचायत हैं और यहाँ पर जो है चार लाख चौंसठ हजार चार लाख बयालीस हजार छह सौ मतदाता हैं और यहाँ पर बड़ी संख्या में जो है पुलिस और बी एस एफ की जो सुरक्षा है उसके अंदर में यहाँ पर जो है चुनाव कराया जा रहा है। डी एम बी के त्रिपाठी और एस पी आदित्य लांगे लगातार जो है हर एक बूथ का निरीक्षण कर रहे हैं। पुलिस और प्रशासन के पुख्ता इंतजाम सुरक्षा के किए गए हैं। मतदाता सुबह से लाइन में लगे हुए हैं सात बजे से। आप देख सकते हैं कितनी लंबी लाइन यहाँ पर लगी हुई है। ये अमरोहा जनपद का सैदनगली एक इलाका है जो अभी नई नगर पंचायत बनी है और यहाँ पर लगातार सुबह से मतदाता बेहद ही ज्यादा उत्साह में दिखाई दे रहे हैं और अपने मत का प्रयोग करने के लिए सुबह से लाइनों में लगे हुए हैं। मैं यहाँ कुछ लोगों से बात भी करना चाहूंगा।
जी।
मैं चाहूंगा कैमरामैन इधर आ जाएं और एक दो लोगों से हम लोग बात करेंगे। आपका शुभ नाम क्या है? आप लोग, आप युवा मतदाता, आपका नाम क्या है?
रंजीत।
रंजीत, कहाँ के रहने वाले हैं?
सैफनगरी के।
पहली बार वोट दे रहे हैं?
ना, सेकंड बार है।
दूसरी बार वोट दे रहे हैं। क्या, क्या लग रहा है आपको इस बार?
ना, अच्छा लग रहा है वैसे, शांति व्यवहार है, बढ़िया है, वैसे माहौल बढ़िया चल रहा है इस टाइम। वैसा भी जैसे
पहली बार नगर पंचायत बनी है, इससे पहले तो नहीं है जी आपने?
नहीं नहीं, पहली बार फर्स्ट नंबर है।
देखिए यहाँ पर और भी लोग हैं, ये खड़े भाई साहब, आपका शुभ नाम क्या है जी?
श्री लखपत सिंह
ये बताइए लखपत सिंह जी, आप पहली बार वोट डाले हैं नगर पंचायत का, तो क्या कहना चाहते हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं,
जी। बढ़िया है, यहाँ का माहौल सही है, सब वोट बढ़िया से डाल रहे हैं।
कैसा प्रत्याशी चुनना है आपको,
हाँ, बढ़िया जो हमारा अच्छा कार्य कर सके, जो यही है कि अपना विकास सही होना चाहिए।
क्या उम्मीदें हैं प्रत्याशी? महिलाएं भी हैं, महिलाओं की क्या उम्मीदें होंगी, क्योंकि अभी महिलाओं का भी एक बहुत ज्यादा खासा रोल देखने को मिलता है। मैं महिलाओं से भी बात करूंगा। जी, आपका शुभ नाम क्या है?
रूबी।
ये वोट आप पहली बार डाल रहे हैं नगर पंचायत, ये बताइए क्या उम्मीदें हैं आपकी जो अपने प्रत्याशी हैं जिनको आप वोट डालने आए?
हाँ जी सर।
आप बताइएगा जी, कुछ बोलेंगे, क्या उम्मीदें हैं?
जी, इस बारे में कुछ नहीं कह सकते।
यहाँ महिलाएं कम बोलना चाह रही हैं, कोई बात नहीं, लेकिन मतदाताओं का जो उत्साह है वो देख सकते हैं आप, लाइनों में लगातार लगे हुए हैं और मतदाता अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। जी
विनीत, अगर मैं अमरोहा की बात करूं तो निकाय चुनाव को देखते हुए क्या कुछ स्थिति देखने को मिल रही है, किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है, कौन किसको टक्कर दे सकता है, क्या कुछ जातीय समीकरण है?
देखिए, जहां तक समीकरण की बात करेंगे तो जाहिर सी बात है कि इस वक्त में उत्तर प्रदेश में जो सरकार है उसके मुखिया योगी आदित्यनाथ लगातार जो है अपने सीटों को निकालने के लिए नगर पंचायत में भाजपा का बहुमत लाने के लिए वो खुद चुनाव प्रचार में निकले थे और उसकी वजह से माना जा रहा है कि अमरोहा जनपद में भी जो नौ नगर पंचायत की सीटें, जिनमें पांच नगर पालिकाएं हैं और चार नगर पंचायत की सीटें हैं, उनमें कहीं ना कहीं भाजपा को एक बड़ा फायदा मिल सकता है।
जी
और ये भी हो सकता है कि इस बार नौ में से कम से कम पांच या छह सीटें भाजपा अमरोहा जनपद से साफ तौर पर निकाल ले। जी
विनीत, जो अमरोहा की जनता है वो क्या देखते हुए वोट कर रही है? क्या वो पार्टी का नाम देख रही है, प्रत्याशी का नाम देख रही है, या नगर की समस्याओं को देख रही है, या कोई और मुद्दा है?
जाहिर सी बात है, नगर की नगर की सरकार होती है, नगर की सरकार में जो है साफ सफाई से लेकर के वहां पर व्यवस्थाओं का जो खाका है वो देखा जाता है, सड़कों का देखा जाता है, नालों की सफाई देखी जाती है, साफ सफाई का विशेष जो इंतजाम है, इन चीजों पर फोकस रहे, ऐसा प्रत्याशी जनता चुनना चाहती है।
जी
और जो अमरोहा नगर की बात करें तो अमरोहा जनपद में जो उझार, ये जहाँ पर मैं खड़ा हूँ सैद नगली, सैद नगली अभी पहली बार नगर पंचायत बनी है। इस तरीके से जो है अमरोहा जिले में इसका अभी पहली बार जो है विस्तार हुआ है और पहली बार यहाँ पर मतदाता वोट डालने के लिए आए हैं।
जी धन्यवाद विनीत हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी। बता दें मतदाता सुबह से ही मतदान केंद्र पर पहुंचे हुए हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में आज निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान शुरू है। वोटिंग शुरू हो गई है सुबह सात बजे से ही, जो शाम पाँच बजे तक चलेगी। वहीं तेरह मई को परिणाम घोषित किए जाएंगे। चुनाव के दौरान महापौर और पार्षद पद के लिए ई वी एम से मतदान हो रहा है, जबकि अन्य पदों के लिए बैलेट पेपर से वोटिंग जारी है। बता दें कि आज पहले चरण में सहारनपुर, आगरा, झांसी, मुरादाबाद, प्रयागराज, देवीपाटन, लखनऊ, गोरखपुर और वाराणसी मंडल के सैंतीस जिलों में मतदान कराया जा रहा है। आज दो करोड़ चालीस लाख से अधिक मतदाता अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। निकाय चुनाव से जुड़ी हुई लगातार हम आपको पल पल की अपडेट दे रहे हैं। लगातार हमारे संवाददाता मतदान केंद्र से जुड़े हुए हैं और लगातार आपको लाइव तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। बता दें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लखनऊ के विपुल खंड स्थित स्कॉलर्स होम स्कूल में मतदान किया है। उनके साथ उनकी पत्नी भी मौजूद थी। आपको बता दें कि गोंडा में सात दशमलव अड़तीस प्रतिशत अब तक वोट हो चुका है। वहीं करनैलगंज में बारह दशमलव दो प्रतिशत वोट हुआ है और नवाबगंज में बारह दशमलव नवासी प्रतिशत वोट हुआ है। बेलसर में पंद्रह प्रतिशत सड़सठ प्रतिशत वोट हुआ है। वहीं तरबगंज में ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत वोट हुआ है। मनकापुर में दस दशमलव पांच प्रतिशत वोट हुआ है।
बताएं, नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है। नौ मंडल के दस नगर निगम पर चुनाव हो रहा है। वहीं चुनाव को देखते हुए प्रशासन ने पूरी तरह से तैयारियां भी व्यापक की हुई हैं। सुबह से ही मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। सुबह से लंबी लंबी लाइनों में लगे हुए हैं। बता दें कि मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान शुरू है। वोटिंग चार मई मतलब कि आज से ही शुरू हो गई है, जो शाम पांच बजे तक चलेगी। आपको बता दें कि परिणाम तेरह मई को घोषित किए जाएंगे। चुनाव के दौरान महापौर और पार्षद पद के लिए ई वी एम में मतदान हो रहा है, जबकि अन्य पदों के लिए बैलेट पेपर से वोटिंग जारी है। बता दें कि आज पहले चरण में सहारनपुर, आगरा, झांसी, मुरादाबाद, प्रयागराज, देवीपाटन, लखनऊ, गोरखपुर और वाराणसी मंडल के सैंतीस जिलों में मतदान कराया जा रहा है। आज दो करोड़ चालीस लाख से अधिक मतदाता अपने मत का प्रयोग करेंगे। निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान शुरू है, जिसको देखते हुए बता दें यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के लिए मतदान हो रहा है। इस दौरान सैंतीस जिलों के दस नगर निगम, एक सौ तीन नगर पालिका और दो सौ छिहत्तर नगर पंचायतों में वोट डाले जा रहे हैं। बता दें कि निकाय चुनाव को देखते हुए पहले से ही तैयारियां कर ली गई थीं। बता दें कि यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान के लिए सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए गए हैं। आपको अगर बता दें कि दो हज़ार सत्रह की बात करें तो पिछले नगर निकाय चुनाव नवंबर दो हज़ार सत्रह में तीन चरणों में कराए गए थे। पचहत्तर जिलों के कुल छह सौ बयानवे नगरीय निकायों के नतीजे एक दिसंबर को आए थे। इसमें राज्य की सत्ताधारी भाजपा ने एक तरफा जीत दर्ज की थी। उसमें सोलह महापौर पद में चौदह पर कब्जा जमाया था।
तेरह सौ नगर निगम पार्षद पद की बात करें तो भाजपा ने सबसे ज्यादा पांच सौ छियानवे, समाजवादी पार्टी ने दो सौ दो, बहुजन समाज पार्टी ने एक सौ सैंतालीस, कांग्रेस ने एक सौ दस और बाकी पर अन्य ने जीत दर्ज की थी। आपको बता दें कि नगर पालिका परिषद सदस्य के चुनाव में भाजपा की संख्या नौ सौ तेईस, सपा की चार सौ सतहत्तर, बसपा की दो सौ बासठ, कांग्रेस की एक सौ अट्ठावन और बाकी अन्य की थी। बता दें दो बता दें कि निकाय चुनाव के मत, मतदान सुबह से ही शुरू है। मतदाता सुबह से ही सात बजे से ही मतदान केंद्र पर पहुंचे हुए हैं और अपने मत अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। और इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता मुजीब हमसे जुड़ चुके हैं। मुजीब, निकाय चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान आज से शुरू हो गया है। आप जहां मौजूद हैं, क्या कुछ देखने को मिल रहा है? मुजीब से फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। बता दें निकाय चुनाव के लिए सुबह से ही मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जो शाम छह बजे तक चलेगी। बता दें कि मतदान केंद्र पर मतदाता सुबह से ही पहुंच रहे हैं और अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। और एक बार फिर से हमारे संवाददाता मुजीब हमसे जुड़ चुके हैं। मुजीब, निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान आज सुबह से ही शुरू हो गया है, आप गोंडा में मौजूद हैं, क्या कुछ देखने को मिल रहा है? सुरक्षा के कैसे इंतजाम है, वोटरों में कैसा उत्साह देखने को मिल रहा है?
नजर आ रही है, काफी उत्साह है। सभी पार्टियां अपने अपने तरीके से, सारे प्रत्याशी जितने भी लोग हैं वो अपने अपने तरीके से हर तरीके से अपने आप को जीता हुआ प्रत्याशी बता रहे हैं। वहीं हम बात करें, आज हम इस समय मौजूद हूँ तरफगंज के रेता दल प्राइमरी विद्यालय कॉलेज में। इसके यहाँ पर भी आपको मैं पीछे दिखाना चाहता हूँ किस तरीके से उत्साह है।
जी
यहाँ पे भी जिस तरीके से नई नगर पंचायत बनाई गई, यहाँ पे भी उत्साह देखते हुए मिलता है। यहाँ पे एक यहाँ पे जो प्रत्याशी है वहाँ ये मुख्यमंत्री के एक ये अशोक सिंह हिंदू वाहिनी के जो थे, इन्होंने एक जो अपना खुद ही जो है निर्दलीय के तौर पर यहाँ पे पर्चा दाखिल किया हुआ है। ये भी अपने दाव ठोक रहे, ताल ठोक रहे हुए नजर आ रहे हैं।
मुझे सुरक्षा के कैसे इंतजाम देखने को मिल रहे हैं?
जी, सुरक्षा के चाक चौबंद बहुत अच्छे नजर आ रहे हैं, क्योंकि पुलिस अधीक्षक यहाँ के आकाश तोमर जी ने पूरा ही जहाँ पे भी जाएंगे आप सभी बूथों पर वो खुद ही नजर बनाए हुए हैं। हर बूथ पर वो पहुंच करके जायजा ले रहे हैं। पुलिस की चाक चौबंद हर जगह नजर आ रही है, कहीं भी सुरक्षा के नाम पे कोई भी चूक नहीं देखना चाहते।
मुजीब, जो गोंडा की जनता है वो किन मुद्दों को देखते हुए वोट कर रही है?
गोंडा की जनता जितने भी हैं, हर प्रत्याशी ने जितने भी दावे किए हैं, वो अब देखने वाली बात होगी कि क्या वो प्रत्याशी खरे उतरेंगे या नहीं। यही गोंडा में एक सीवर लाइन की काफी दिनों से दिक्कत चल रही है, जो कि गोंडा में हर प्रत्याशी हर बार यही एक कहता है कि मैं जैसे जीतूंगा तो यहाँ पे सीवर लाइन की व्यवस्था करूंगा, लेकिन वहां पे सीवर लाइन की तो छोड़िए, गोंडा में जिस तरीके से आज क्या नाम है नगर पालिका की दुर्दशा बता रही है कि वहां पे ना तो क्या नाम है साफ सफाई की व्यवस्था ठीक ठाक रहती, ना ही उस तरीके से व्यवस्था की गई जो जिस तरीके से नगर पालिका पहले थी वैसे ही की वैसे, ना ही कोई विकास अच्छा कोई पार्क या कोई भी सुविधा नहीं दी गई आज तक।
जी जी धन्यवाद मुजीब हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए। बता दें प्राइम टीवी आपको निकाय चुनाव से जुड़ी पल पल की अपडेट दे रहा है। लगातार हमारे संवाददाता मौके पर मौजूद हैं और आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं। बता दें निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान सुबह से ही शुरू है जो शाम छह बजे तक चलेगा और इसको देखते हुए प्रशासन की तरफ से व्यापक इंतजाम किए गए हैं, सुरक्षा के कड़ी व्यवस्था की गई है। बता दें निकाय चुनाव के लिए मतदान जारी है। बता दें कि वोटिंग फेज नौ बजे तक आपको बता दें लखनऊ में आठ प्रतिशत वोटिंग हो चुकी। अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए प्राइम टीवी के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।